मोरालिटीज और सोशली रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर इनके खून में डाल दिया है, पूरे समाज के खून में डाल दिया है, स्कूल से पढ़ा पढ़ा के डाल दिया, डिसिप्लिन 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 डिसिप्लिन, भयंकर डिसिप्लिन लोग हैं। 2011 में जो सुनामी आई थी ना वहाँ पे, अर्थक्वेक सुनामी, उस समय इतने बड़े डिजास्टर, इतने भयंकर डिजास्टर के अंदर भी वहाँ पे कोई भी कोई लूटपाट की वारदात नहीं हुई। किसी ने कोशिश नहीं करी किसी का पैसा खाना कुछ लूट लें। वहाँ भी लोग पूरे डिसिप्लिन में रहते थे। उनके लिए कंट्री फ़र्स्ट, नेशन फ़र्स्ट, बड़े नेशनलिस्ट टाइप लोग हैं। खाना जब बट रहा होता है ना, लोग लाइन तोड़ के आगे जाने की कोशिश करते हैं। इनको दो घंटा लगे, चार घंटा लगे, छह घंटा लगे, आठ घंटा लगे, लाइन में रहेंगे। औरत भी ये चुपचाप लाइन में लग जाएगी, प्रेग्नेंट औरत भी लाइन में लग जाएगी, भले ही मैनेजमेंट के लोग उसको आगे ले आए, लेकिन डिसिप्लिन वो भी फॉलो करती है आकर के। रेड लाइट जंप नहीं करते ये, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर रेड लाइट रात को दो बजे भी है, वो एक फ़ेमस किस्सा, इंडियन और जापानीज लोग दोनों गाड़ी में जा रहे थे, रात के दो बज रहे, सुनसान है रेड लाइट पे, कोई भी नहीं है वहाँ आसपास। उसने इंडियन ने बोला, अरे चलना, कोई फर्क नहीं पड़ता, कौन देख रहा है, अब तो कोई है ही नहीं, कोई जरूरत ही नहीं है, तो चलना चाहिए। वो बोला नहीं यार, दूर की बिल्डिंग से अगर कोई बच्चे ने भी मुझको देख लिया तो उसके मन में ये आ जाएगा रेड लाइट जंप करना गलत बात नहीं है, why should I set a wrong example for him. ये लोग के लिए एक एक सेकंड बड़ा महत्वपूर्ण है। मैं एक बार आपको अपना पर्सनल किस्सा सुनाता हूँ। मैंने कई जापानीज कंपनीज के लिए काम किया है। मैं एक बार एक जापानी से मिलने के लिए जब गया, उसने नौ बजे का टाइम दिया, मैं नौ बज के एक मिनट पे पहुँचा। एक मिनट लेट था मैं, लेकिन मुझको मालूम था यार टाइम से पहुँचना जरूरी है। वो आदमी मुझे बोला, डॉक्टर बिंद्रा आप लेट हो गए, कोई बात नहीं, लेकिन अगर अगली बार आप लेट हो तो आप ना मुझे बताएँ कि आप लेट हो गए, कोई और मुझको फ़ोन करके बताए डॉक्टर बिंद्रा इस दुनिया में नहीं रहे। मैं कहा क्या? मैं कहा इसका मतलब इंडिया में समझते हो, इसका मतलब है कि आपकी डेथ हो गई है। बोला इसका जापान में भी यही मतलब है कि आपकी डेथ हो गई है। उस दिन से जिस दिन आप लेट हुए आपके नाम के आगे परमानेंट लग जाएगा लेट श्री विवेक बिंद्रा, और तब वो लेट परमानेंट आपसे जिंदगी भर के लिए जुड़ जाएगा लेट श्री विवेक बिंद्रा। बोले इनके लिए ना एक एक मिनट मैं उस दिन इतना घबरा गया उसकी बात सुन के, एक एक मिनट को लेकर इतने फिनिकी है टाइम को लेकर के। यही कारण है कि लोग उन पर विश्वास कर पाते हैं। जानते हैं लोग विश्वास क्यों नहीं करते? क्योंकि लोग विश्वास तोड़ते हैं। जापानी आदमी एक बार मुँह से वचन दे दे, इसका मतलब उसके लिए जीने मरने की बात हो गई। फास्टेस्ट वे, गोल्डन स्टेटमेंट दे रहा हूँ, fastest way to restore your broken trust is to honour your commitment. अगर किसी ने आपका विश्वास टूट गया ना, अगली बारी अपने वचन को पूरा करना शुरू कर दो। जब आप बार बार वचन पूरा करेंगे, लोग आप पे विश्वास करना शुरू कर देंगे। इसीलिए जापान में बनी टोयोटा इनोवा पे हर आदमी विश्वास करता है। क्यों? रिलायबिलिटी है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने इतने डिफेक्ट्स कम कर दिए, असेंबली लाइन पे इतने डिफेक्ट्स कम कर दिए, ये ढूंढते हैं इस डिफेक्ट का कारण क्या है। ये डिफेक्ट नहीं खत्म करते, डिफेक्ट का कारण खत्म करते हैं। और अगर डिफेक्ट का कारण समझ में नहीं आ रहा तो डिफेक्ट के कारण के पीछे का जो कारण है उसको समझने की कोशिश करते हैं कि इस कारण को किस कारण ने कारण बनाया।
ये डिफेक्ट आया, इस डिफेक्ट के पीछे ये कारण, और इस कारण को कारण बनाने वाला ये कारण, जब इस कारण को ठीक करेंगे तो ये कारण अपने आप आएगा ही नहीं। सर्व कारण कारणम, ये डिफेक्ट की तह तक पहुँच के उसे खत्म करते हैं, उसको बोलते हैं टीपीएम, उसको बोलते हैं टीक्यूएम, उसको बोलते हैं क्वालिटी सर्कल। मैं काफी देर से बता रहा हूँ, इन्होंने ना इसीलिए पीडीसीए चालू किया, प्लान डू चेक एक्ट। क्या करते हैं, पहले प्लान करते हैं भाई कहाँ से डिफेक्ट आ रहा है, उसके बाद उसको छोटे छोटे do plan do check act PDCA, उसको इंप्लीमेंट करेंगे, फिर वापस चेक करेंगे, फिर उस पर एक्ट करेंगे। साइकिल बना दिया इन्होंने क्वालिटी इंप्रूव करने के। जब मैं पहले कॉर्पोरेट के साथ काम किया करता था, इतनी जापानीज कंपनी के साथ मैंने काम किया, मैंने देखा जापानी लोग जो है ना, उनके अंदर बड़ी डीप इंटेंस लिसनिंग एबिलिटी होती है। जब इनके यहाँ ग्रुप मीटिंग्स होती हैं, टीम मीटिंग्स होती हैं, रिव्यू मीटिंग्स होती हैं, इंडिया में तो जब मीटिंग होती है हर आदमी चिल्ला रहा है, हर आदमी इकट्ठे बात कर रहा है, दो आदमी तीन आदमी एक साथ बोल रहे होते हैं। इंडिया में जब औरतों की किटी पार्टी होती है ना, वो भी आपने देखी होगी। मैं एक रेस्टोरेंट में था एक दिन, उस किटी पार्टी में पंद्रह औरतें बैठी थी और पंद्रह की पंद्रह बोल रही थी। मैं सोच रहा था सुन कौन रहा है, लेकिन जापानी आदमी को आप देखेंगे ना मीटिंग में, यहाँ पे जब एक आदमी बोल रहा है बाकी सब ध्यान से सुनते हैं, नोट्स बनाते हैं उनकी बात को। उनको पता है अगर टाइम वेस्ट हो रहा है फिर भी सुनेंगे, क्योंकि ये उनके कल्चर में है। ये डिग्निटी ऑफ वर्क, ये भी उनको बचपन से सिखा दिया जाता है कल्चर के अंदर। बच्चों से स्कूल के अंदर बर्तन भी साफ कराए जाते हैं, उनसे बाथरूम, उनसे उनकी क्लासरूम भी साफ कराई जाती है, सब्जी उगाना सिखाया जाता है। जब वो खुद सब्जी उगा करके खाता है ना, तो वो खाना वेस्ट नहीं करता। और यही सब दिखाई पड़ता है इनके इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद से लेकर के आज तक। ओवरऑल इक्विपमेंट एफिशिएंसी आप देखिएगा, इनकी फैक्ट्री में हर इक्विपमेंट पूरी एफिशिएंसी पे काम करता है, जस्ट इन टाइम। इनका प्रोडक्ट कभी डिले नहीं होगा, इसलिए इनके यहाँ इन्वेंट्री ब्लॉक नहीं होती। ये नहीं कि फालतू बना के रख दिया, इन्वेंट्री ब्लॉक हो गई तो हाथ में कैश ही नहीं आ रहा क्योंकि सारा पैसा इन्वेंट्री में लग गया। बिल्कुल नहीं, ये शुरू से इन चीजों को लेकर के सजग।